असलाम आलेकुम फ्रेंड्स आज की वीडियो में मैं आपके लिए ले के आए हूँ प्लास्टिक शीट जो के जमीन पर बचाय जाती है पहले मैंने आपको एक वीडियो में उसको दिवार पर लिगाना सखाया था लेकिन अब मैं आपको दिखा रहा हूँ जमीन पर लगाने का तरीका जमीन पर यानि के फ्लोर पर तो ये गलू आपने देख लिया है जो के पिक्चर में मैंने आपको दिखाया है इसको हम अपने फ्लोर पर ऐसे बिचा देंगे इसको अच्छे तरीके से बिचाएंगे आप चाहें तो इसमें थोड़ा सा पानी भी मिक्स कर सकते हैं लेकिन मेरे जगा थोड़ी थी तो इसलिए मैंने इसको ड्रेटली ही प्लाई कर दिया है क्योंकि ये नमी में खुद बाखुद ही पका और मस्बूत होता जाएगा तो आप देख लें ये हमने फ्लोर पर इसको अच्छे तरीके से लगा दिया है हम इस पर प्लास्टिक शीट अपलाई करेंगे इसका फाइदा ये होगा कि प्लास्टिक शीट अपनी जगह से खिसकेगी नहीं और इदर उदर नहीं जाएगी तो अब हम इसकी शीट की कटिंग करेंगे क्योंकि शीट हम लिया चुके हैं तो अब इसको कटिंग करेंगे शीट कटिंग करने के लिए आपको कोई भी बलेड बगरा के जुरुत नहीं है आपने अपनी शीट की पमेश कर लेनी है और पमेश करने के लिए आप किसी भी तरीके से इसको निशान लगा लें यह देखे जी यह शीट के डिजाइन दिखा रहा हूं मैं आपको साथ-साथ आपको बजार से काफी फ्लॉर्स शीट मिल जाएंगी इसको आप चाहे तो दिवार पर भी लगा सकते हैं इसको चाहे तो आप जमीन पर भी बचा सकते हैं तो यह हम ले आए हैं हमें 35-400 रुपे फुट तक यह शीट मिल जाती हैं बजार से इजिली हम इसको कटिंग कर रहे हैं कटिंग करने के लिए आपने सीजर को बिल्कुल कपड़े की तरह इस्तमाल करना है इसके ना तो यह खराब होगी ना टेडी मेडी होगी तो अब हमने इसको अपलाई करना शुरू कर दिया है तो आप इसको एजिली अपलाई करें क्योंकि इसके नीचे हमने गलू अपलाई कर दिया है PCI का गलू जो कर बहुत ही अच्छा और मजबूत होता है उसको लगाने का फाइदा ये है एक तो इसकी बबलिंग खुद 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 खुत्म हो जाएगी क्योंकि ये हम फ्लोर पर बचा रहे हैं तो इसकी बबलिंग अगर बन भी जाए मेरी वीडियो मेरे चैनल पर मजूद है मेरे चैनल पर आपको बहुत सारी आपकी alternative वीडियोज मिल जाएंगी जिसमें आपको डिवारों के हल और उन पर सस्ता जुगाड किस तरीके से लगाया जाता है वो सारी वीडियो आपको मेरे चैनल पर मिलेगी ये एक शेलफ नुमा करूंगा यह देखे जी मैं फ्लॉर पर यह शीट बिचा रहा हूं हमने इसको बिचाने के बाद इसको अच्छे तरीके से कपड़ा के साथ प्रेस कर लेना है क्योंकि नीचे गिलू लगा हुआ है तो यह बिल्कु स्टीकर की तरह चिपक जाएगी तो बाद पहले लोग यह क तो उसको आपने मेल्ट करके अपने फ्लॉर पर बिचा लेना है बिचाने के बाद आपने इस पर शीट की प्हा देनी है तो उस पर आप जब शीट बिचा देने तो एज़िली कपडे की मदद से आप उसके बबल्स को खतम करते जाएंगे अगर कुछ थोड़े से वह बब ग्रेस पर भी मिलेंगी तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर ले वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक और कमेंट जरूर किया करें तो ये देखें ये एक सिंपल फ्लोर था जिसको मतलब आप कह रहें कि सीमट वाला फरश था तो उसको लुक देने के लिए हमने उस पर मार्बल कलर की ये प्लास्टिक शीट बिचा दी है तो अब ये माशालला बहुत ही प्यारा लग रहा है आपको माँ एंड पर दिखाता हूं कि ये तकरीबन इस पर 30 से 35 रुपे फुट में ये शीट मिल जाती है तो आपको बजार से बहुत सारे कलर में मिल जा देगा तो आप इसको किसी अच्छी होलसेल शॉप से लीजिएगा जहां से आपको ये कुछ और ज्यादा डिसकांटर प्राइस पर मिल जाएगी तो हम तो लाएं हैं तकरीबन 35 रुपे फुट में ये शीट तो आगे आप भी अपने बजार से पता कर सकते हैं और अपने को अपने बैडरूम को या अपने किसी भी रूम को खूबसूरत बना सकते हैं तो वीडियो ची लगी तो वीडियो को लाइक करें चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्क्राइब करने शुक्रिया